हेलो गाइस, और थोड़ा सा दुख का माहौल है, थोड़ा नहीं काफ़ी है इनफैक्ट। दिल टूटने की जो आवाज़ आती है वो आई जब ट्रोसार्ड ने गोल मारा दूसरा, और ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो जाता अगर एनकेटिया वो एंड में फिनिश कर देते। But but lots of lots of positive Chelsea की तरफ से। लेकिन बात करेंगे क्या हुआ पूरा गेम में। पहले मैं अपनी तरफ से मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ आज गेम में क्या हुआ, क्या मुझे अच्छा लगा, and then obviously Gaurav is here. By the way, the OGs know, अगर आप इस चैनल पे जाओगे ना तो सबसे पहला वीडियो जो आपको चैनल पे दिखेगा that is with गौरव। तो <laughs> मतलब <laughs> बढ़िया बढ़िया, it's good to have you always here. और एक्सक्लूसिव डील है गौरव भाई की हमारे साथ, ये सिर्फ हमारी चैनल पे आते हैं, तो do make sure to subscribe. या काफ़ी मज़ेदार होने वाला है वीडियो। तो coming into this game, obviously Arsenal were massive favourites. मेरी बात हो रही थी गौरव से दो तीन दिन से, हम काफ़ी बिल्डअप कर रहे थे। कल भी जब हम पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया का मैच देख रहे थे साथ में, तो हम इसी मैच की डिस्कशन कर रहे थे। तो Gaurav was not at all confident because he had seen good things about Chelsea in that Burnley game. But मेरा ये रिजर्वेशन था कि उस बर्नली गेम में हम खराब भी खेले थे। पहले पहले पैंतालीस minute the intensity was not up there, players tend to make silly mistakes which cost us silly goals. Burnley वाले मैच में ये था कि वो एक गलती करी, लेकिन it is Burnley after all, वो क्वालिटी कीप अप नहीं कर पाएंगे, and we scored four goals, we came back into the match. तो मेरा ये एक चीज थी कि अगर हम सेम इंटेंसिटी आर्सेनल के अगेंस्ट लेके आते हैं जो हमने बर्नली के अगेंस्ट किया था, तो Arsenal will rip us apart, no doubt about it, because इतनी क्वालिटी आर्सेनल के पास, and specially with Saka, Martinelli and Jesus playing, जो फ्रंट थ्री है, चाहे अगर आप अनफिट साका खिलाओ विद हेसूस एंड मार्टिनेली, उनकी केमिस्ट्री इतनी है कि वो अच्छा ही काम करेंगे, चाहे वियरा खिला लो, चाहे आप एनकेटिया खिला लो, कोई भी आप हैवर्ट्स खिला लो, कुछ भी आप खिला लो, वो फ्रंट लाइन है, वो बाकी किसी भी सिनारियो में किसी भी और प्लेयर से बेटर ही करेंगे वो तीनों। अब chelsea की जो बहुत बेहतरीन बात ये थी कि अगर हम समराइज करें इस मैच को, तो पोचेटिनो ने टैक्टिकली आउटप्ले कर दिया मिकेल आर्टेटा को। राइस के गोल से पहले chelsea ने कुछ भी नहीं करने दिया आर्सेनल को। बिफोर declan rice का goal, I think there were zero shots on target Arsenal की तरफ से। पोजेशन आर्सेनल कंट्रोल कर रही थी, एक दो बार खोल भी रही थी chelsea को, लेकिन बैकलाइन उतना ही बेहतरीन डिफेंड कर रही थी। क्लियर कट चांसेस हमने नहीं बनाने दिए। सेट पीस अपॉर्चुनिटीज भी बहुत मिली थी आर्सेनल को, कॉर्नर बहुत मिले थे, बट हमने सारे कॉर्नर्स को बहुत अच्छे से डिफेंड किया। सारे प्लेयर्स, सारे के सारे players were absolutely brilliant. Thiago Silva, Levi Colwill, Malo Gusto, Cucurella, भाई कुकुरेया मतलब he is the Cucurella that we got. मतलब भाई लोग जितना डाउट कर रहे थे उसको, his confidence is back, his intensity is back, he is not making silly mistakes. Saka को चुप रखना एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है वन ऑन वन सिचुएशंस में, specially like a Specially for a defender like Cucurella जो थोड़ा सस हो जाता है, अ, डिफेंसिव अगर हम ट्रांजिशंस में बात करें वन ऑन वंस में। उसके बाद मिडफील्ड तो हमारी प्रूवन है ही, उसमें कोई डाउट नहीं है। एंजो लुक टायर्ड थोड़ा सा सेवेंटियथ मिनट के बाद because his legs were gone, understandably so. अभी अर्जेंटीना के लिए वो मैच खेल के आया है, uh, वर्ल्ड कप क्वालिफायर का। Caicedo was again under the radar but absolutely brilliant, uh, जिस तरीके से he was helping the backline out और, uh, जो ट्रांजिशंस हो रहे थे हमारे अटैकिंग, उसमें काइसेडो का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। तीसरे midfielder and my man of the match Conor Gallagher. I think ये जो नया साइड अनलॉक किया है, अ, पॉचेटिनो ने कॉनर गैलेगर का, मुझे अब ऐसा लगता है जो ये सिस्टम है ये गैलेगर के बिना फंक्शन नहीं कर सकता। <laughs> The player who divided the fan base and the player who had us on the fences, और इतनी पोलराइजिंग ओपिनियंस होती थी गैलेगर के बारे में, मी इंक्लूडेड, मैंने भी बहुत कुछ बुला, अ, अ, बुरा भला कहा है गैलेगर के बारे में और मैं बहुत डाउट करता हूँ गैलेगर की टेक्निकल एबिलिटीज को लेके, बट अभी जो मुझे चार पाँच मैचेस से दिख रहा है गैलेगर से, स्पेशली डिफेंसिवली, अटैकिंग थर्ड में, जिस तरीके से ही wins the ball back quickly, he turns over, एक पास ही सिम, एक सिंपल पास आता है एंजो को या काइसेडो को या पाल्मर को और अटैक चालू हो जाता है राइट साइड से। Brilliant, brilliant Gallagher. Cole Palmer fantastic, I think he is what we wanted of Havertz, to be honest, मतलब नो ट्रोलिंग यार, ऐसा नहीं, <laughs> बट जो हम चाहते थे कि हैवर्ट्स काम करे, वो स्पेसेस में ऑपरेट करना, लेट अराइव करना, लाइन को भी लीड करना, आज लाइन को लीड किया। Sterling again brilliant right side पे, Mudryk scoring a goal. Mudryk की जो एक बात नहीं करी सबने, फर्स्ट हाफ में मुद्रिक का इन्वॉल्वमेंट ज्यादा नहीं था, लेकिन defensively he was very very good. मतलब डिफेंसिवली जो आके पीछे he was disrupting the attack. Cucurella की मदद करने की जरूरत थी लेफ्ट हैंड साइड में, because you had someone like a Bukayo Saka, जो आपके एकदम world class, world class attacker है, तो उसको डील करने के लिए मुद्रिक का बहुत अच्छा वो था, अ, अ, क्या बोलते हैं, कंट्रीब्यूशन। उसके बाद जो गोल हमने स्कोर किए, अब पेनल्टी वो थी कि नहीं थी, मैं तो हमेशा कहता हूँ कि भाई इतनी प्रॉक्सिमिटी में होती है, तो मैं तो वॉच अलोंग में भी कह रहा था कि नहीं होनी चाहिए ये, या नहीं लग रही मुझे, but same kind of penalty अभी मोहम्मद साला को दे दी थी, अ, वो लुइस, लुइस डियास ने ही आज जो मैच हुआ उससे पहले एवर्टन और लिवरपूल वाला, जो आई थिंक माइकल कीन थे, कौन थे जिनके हाथ पे, या ब्रैथवेट के किसी के, तो एवर्टन डिफेंडर के हाथ पे लगी थी बॉल, अ, लुइस डियास ने क्रॉस दिया था। अब, अब कभी बोलते हैं प्रॉक्सिमिटी देखते हैं, कभी कहते हैं कि, अ, हैंड देखेंगे शरीर से कितना दूर है, तो थोड़ा सब्जेक्टिव रूल है ये, मुझे ऑनेस्टली नहीं पता कि रूल क्या है, बट स्ट्रोक ऑफ लगता जो हमारी तरफ गया, पाल्मर ने पेनल्टी कन्वर्ट की। फर्स्ट हाफ में chelsea जाती है with heads, uh, heads held high, second half में Mudryk was crossing the ball, let's be honest, and it ended in the back of the net, and मतलब much needed confidence boost for him, और जो कर रहा है अभी I think he deserve some goals, और वो गोल मिला। और एक इंस्टेंस आया था गेम में, पता है, सेवेंटी फिफ्थ मिनट पे, जब सिल्वा कॉलवेल और कुकुरे आपस में बॉल पास कर रहे हैं और कोई आ ही नहीं रहा उनको प्रेस करने के लिए। Arsenal were defeated, Arsenal were deflated, they were going through the motion. मतलब ये कि भाई मैच खत्म हो जाए, इसके बाद देखते हैं आगे कैसे बिल्ड करना है नेक्स्ट मैच के लिए।
उसके बाद स्टार्ट होता है भाई एक बहुत ही खौफनाक छह मिनट का पीरियड, जिसमें sanchez जो है बॉल दे देते हैं और declan rice he scores the goal, और उसके बाद आर्सेनल को कॉन्फिडेंस आ जाता है बिकॉज उनको पता है बारह मिनट प्लस एडिट टाइम बचा है and it's enough for a team like Arsenal to make a comeback. और जिस चीज़ का हमको डर था वही होता है। और गुस्तो की थोड़ी सी गलती, बट गुस्तो को मैं ब्लेम इसलिए नहीं करूंगा because you take a two goal lead to have those moments, you allow yourself those moments कि चलो गुस्तो से ट्रैक नहीं हुआ ट्रोसार्ड तो ठीक है टू वन ही है, अभी फिर एक आर्सेनल को गोल मारना है, एक अच्छा गोल मार लिया कोई बात नहीं, इट्स आर्सेनल आफ्टर ऑल। लेकिन आप sanchez वाली गलती नहीं कर सकते यार, being a goalkeeper in this, in such a high stake game. और मुझे इसी बात का दुख हो रहा है कि we had the result in the bag, we had three points in the bag for seventy five minutes of the game, we were the better team, Pochettino outplayed Arteta, Arsenal को कुछ हमने करने नहीं दिया, कुकुरेया वाज ब्रिलियंट अगेंस्ट, uh, क्या बोलते हैं बुकायो साका, ओडेगार्ड तो मुझे दिखाई ही नहीं पूरे मैच में कहीं पे भी कि आज ओडेगार्ड का किसी भी तरीके का इन्फ्लुएंस था। Best player for Arsenal in my opinion was Declan Rice, both going forward as well as staying back. और, uh, जो चेंजेस करे आर्टेटा ने, इट वर्कड अगेन। ट्रोसार्ड का सब जो है, आर्टेटा सब बहुत अच्छे कर रहे हैं। कुछ लोग बोल रहे थे पोचेटिनो के सब सही नहीं थे, मेरे हिसाब से आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं था बिकॉज जो प्लेयर निकाले they were gone, they were dead, आपको वो हटा के उन्हीं को ही लाना था। अब क्या है कि आप जितना मर्जी बोल लो कि अच्छी परफॉर्मेंस थी, there are lot of positives to take, ये मेरा ओपिनियन है। ग्रैंड स्कीम ऑफ थिंग्स में अभी भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, बारह पॉइंट है चौदह हो जाते हैं, लेकिन ये आपका सीजन टर्न अराउंड कर देता है रिजल्ट। आपका जो एक तीन मैच का विनिंग स्ट्रीक चल रहा था वो चार का हो जाता। अभी भी आप अनबीटन हो लेकिन वो विनिंग स्ट्रीक खत्म हो गया आपका। फिर आप अगला ब्रेंटफोर्ड से खेल रहे हो, ब्लैकबर्न से खेलोगे, और स्पर्स वाले गेम में आप फुल ऑफ कॉन्फिडेंस जाते हैं, और स्पर्स मतलब जो अवे फिक्सचर होता आपके लिए बहुत अच्छा होता, और यहाँ से फिर आपका सीजन जो है टर्न अराउंड हो जाता। दुख इस बात का है कि इतना अच्छा करके हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट देके against Arsenal team who top of the table, joint top पे थे, सब कुछ अपना ब्लड स्वेट टीयर सब कुछ छोड़ के फील्ड पे, और बहुत ही बहुत ही बेवकूफाना तरीके से आपने रिजल्ट जो है गंवा दिया। बस इस चीज का दुख है। sanchez आई थिंक दो ब्लंडर जो हमने करे हैं वो ये है कि एक प्रूवन स्ट्राइकर ना लेना, ब्लंडर जो हो सकता है अभी लॉन्ग रन में प्रूव हो, एक प्रूवन स्ट्राइकर ना लेना, maybe Nkunku solve that problem, I don't know when he comes back. और कीपर का तो भाई मतलब sanchez ने ऐसा नहीं है पहली गलती करी है, हर मैच में वो गलती करता है, इस बार वो भारी पड़ी है गलती, और गेम स्टेट चेंज हो जाता है यार। अगर उस टाइम आर्सेनल को वो गोल नहीं मिलता है तो they don't have that belief, they don't have that belief, they don't go forward, they don't score a goal, as simple as that. और हमने वो सेल्फ इन्फ्लिक्टेड गलती, सेल्फ, सेल्फ इन्फ्लिक्टेड चोट के चलते हमने गोल खाया, और इसलिए मेरा दिल टूटता है आज। अ, तो ये तो मेरा पूरा टेक है गेम पे। अ, Does this affect rest of the games, confidence team का? मुझे नहीं लगता। I think team will take a lot of confidence from him. Pochettino is showing really good signs कि ही he is up there. अगर हम लिवरपूल वाले गेम की भी बात करें तो he went toe to toe with Klopp, today he went toe to toe with Arteta. But अब पेपर पे तो एक ही पॉइंट आया ना, जब इस मैच का रिजल्ट लिखा जाएगा, जब फीड होगा ARSENAL CHELSEA 2-2 ब्रैकेट में डी, साइटेशन नहीं लिखा होगा उसके साथ स्टार लगा के कि नहीं 78 77 मिनट तक जब तक, अ, राइस ने गोल नहीं किया था, अच्छी टीम थी CHELSEA, where the better team deserve to win, लेकिन वो तो एक गलती हो गई और फिर एक गोल ट्रोसार्ड ने मार दिया, तो उसके चलते जो है, अ, chelsea ने ड्रॉ करा लिया, तो let's give them a round of applause. But, अ, एक एक पॉइंट मिलता है दोनों टीम्स को, तो वो सब ऐसे काम नहीं करती चीजें। I think you have to take the results जब आपने बिल्कुल एक टीम को दबा रखा है और 2 गोल की लीड यार आप ऐसे बॉटल नहीं कर सकते। तो ये है मेरा पूरा take and I feel good about this team. You add Nkunku to this team, Chukwuemeka to this team, Reece James, a fit Reece James is a different beast. Romeo Lavia भी आ जाएगा तो आपको काइसेडो के लिए भी एक ऑप्शन मिल जाएगा। You have proper DM off the bench coming. Ugochukwu को आपको शायद कॉन्फिडेंस नहीं था तो आप लेके नहीं आए। पोचेटिनो को मैं 1% ब्लेम नहीं करूंगा आज। पोचेटिनो गोल कीपिंग नहीं कर सकता sanchez के लिए आके, तो we need a proper goalkeeper and I think we need a striker जो वो चांसेस कन्वर्ट करे। आई थिंक वो जैक्सन को 2-3 चांसेस मिले तो उसमें से एक कन्वर्ट करना चाहिए था। बहुत हमको चांसेस मिले थे गेम को बैरी करने के, डिसीजन मेकिंग अगेन खराब, लेकिन 2-0 से आप सेवेंटी फिफ्थ मिनट तक लीड कर रहे हो यार, और क्या चाहिए आपको मैच जीतने के लिए? That too at home, that too an team like Arsenal, मतलब जो बहुत अच्छा खेल रही है, as a world class team, full of world class players, और उसके बाद जो है आप इस तरीके से लीड बॉटल करके ड्रॉ करा लेते हो। ये है मेरा पूरा रिव्यू जो होने वाला था, ठीक है। तो आपने मेरा सुन लिया, अब जो हम एक्चुअल डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Gaurav, your takes from the game, Arsenal point of view से, how did you feel? या हाँ।
I don't think, uh, तूने बोला कि ये ऐसे जब साइटेशन लिखी जाएगी तो ये नहीं लिख सकते कि ये हो गया या वो हो गया, but I don't think that that's gonna be a problem because, uh, जब हमारा टर्न अराउंड आर्टेटा के अंडर स्टार्ट हुआ था, chelsea वाला ही गेम था, 3-1 हम जीत गए थे, तो स्मिथ रो को इंट्रोड्यूस किया था और हमारी भी टीम वेवर्ड ही थी। You were very high flying team at that moment और हमारी टीम ऐसी थी, <laughs> मतलब आई थॉट दैट आर्टेटा तो सैक भी हो जाएगा, तो उसके भी साइड में कुछ लिखा विखा नहीं गया, 3-1 था बट वो टर्न अराउंड हुआ, तो आई कैन फील दैट बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था। ऑफ कोर्स, uh, डिसअपॉइंटमेंट होती है टू नील की अगर आप लीग, uh, लीड खराब कर देते हो अपनी, but, uh, I think that the team is gonna take a lot of confidence from this game. Uh, you totally outplayed us. Uh, मैं तो बहुत ही डिजेक्टेड था, as I, I didn't even utter a single word जब आप अपना रिव्यू भी दे रहे थे, क्योंकि मेरे को तो, मैं तो अभी भी डिजेक्टेड ही हूँ। बहुत ही खराब परफॉर्मेंस था मेरे हिसाब से तो आर्सेनल का। एंड अगर वो गोल नहीं मिलता हमको राइस का, तो just because we smelled blood, just because we saw a chink in the armour, उसके बाद हम ऑल आउट गए। नहीं तो एज you said हम तो बहुत ही रिजेक्टेड थे, डिफ्लेटेड थे, कोई ट्राई भी नहीं कर रहा था। और Saka was, uh, I don't think that he was fully fit for the game, and Odegaard, mighty disappointed in him. Uh, बिल्कुल ही, uh, लास्ट 3-4 गेम से एक पैटर्न है कि वो, uh, ग्रेवली आउट ऑफ फॉर्म है, uh, according to me. But Chelsea, nothing to take away from Chelsea's performance. Brilliant, brilliant performance. Uh, Cole Palmer, Gallagher, Sterling, सारे प्लेयर्स बहुत ही बढ़िया खेल रहे थे। कैसीडो अल्टीमेट टोटली आउटप्ले कर दिया था हमको। एंड अगर वो चांसेस दिए होते तो शायद गेम का रिजल्ट 3-4 नील होता, because there was a, there was a play in the match in which Jackson was clear, but, uh, वो टू माइंड्स में रह गया, उसने शूट नहीं किया, राया ने बॉल पकड़ ली। There was a play when राया ने बॉल सीधा पामर को दे दी।
हाँ।
And I feel that he, uh, there's a, there's a lack of experience, first team experience. He's just 21 right now. अगर उसने बहुत सारे गेम्स खेले होते सिटी के लिए या इवन chelsea के लिए भी, तो एक पॉइंट आता कि वो वहाँ पे स्कोर कर लेता। इट्स जस्ट दैट कि, uh, एकदम से बॉल मिल गई कीपर के through, he didn't know what to do, और राया ने अच्छा सा, uh, वापस से सेव कर लिया इसकी वजह से। अदरवाइज अगर वो उसको बरी कर देता तो थ्री निल हो जाता and the game was over by then. So I get that you are pretty dejected, uh, because of the result, but nothing to take away from Chelsea's performance. अगर ये जो दो गोल में हमने दो अटेम्प्ट मारे हैं, उसके अलावा हमने उस गेम में वैसे भी कुछ किया नहीं है। So, uh, yeah, uh, I would say congratulations to Chelsea, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था।
अच्छा था, but again it's all about tipping point यार।
Because, uh, I can, I can, uh, I could see that, uh, going into the game, everybody, uh, felt that Arsenal is gonna win it pretty easily. बहुत ही underrate कर रहे थे chelsea को या overrate कर रहे थे Arsenal को. Because of course, uh, हम लोग City से जीत के आए हैं, uh, international break से पहले, तो of course it's a given that, uh, we were we were high favorites for this game, but the way the game started, Arsenal को तो कुछ attempt ही नहीं करने दिया. Possession थी, but, uh, there was a point midway through the game in which a stat came that, uh, Chelsea took 12 touches in opposition's box and Arsenal took only 3. So, uh, एक चीज़ जो मैंने नोटिस करी कि हमारे जो सेंटर बैक्स हैं वो काफ़ी बढ़िया पासिंग कर लेते हैं, तो राया उनको पास कर रहा है और दोनों जब सालिबा और, अ, गैब्रियल आगे पास कर रहे हैं, तो chelsea की ये स्ट्रेटेजी थी कि उन दोनों को प्रेस नहीं करना, बट जो उसके बाद प्लेयर है जिसको भी ये दोनों सेंटर बैक्स पास करते हैं वो उनको प्रेस कर रहे थे, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रेशराइज हो रहे थे। और, अ, बहुत ही सही स्ट्रेटेजी थी, क्योंकि उसके बाद सब नलीफाई हो जाता है, थ्रेट पूरा ही नलीफाई। अ, दूसरा, दूसरी चीज़ जो है कि जिनचेंको, अ, इन्वर्ट हो जाता है, मिडफील्ड में आ जाता है, वो करने ही नहीं दिया, because as you said, uh, Sterling को विंग शिफ्ट कर दिया।
हम्म, वो नहीं करने दिया।
Sterling usually plays on the left, he played on the right this time. तो ये तो बहुत ही अच्छी टैक्टिक्स थी, like he seriously outplayed Arteta, uh, management में। एंड जो भी प्लान उसने बनाया, so, uh, the, the players stuck to that plan, they executed it brilliantly and kudos to them. It's just that कि, uh, थोड़ा सा <laughs> ब्रेन फेड हो गया प्लेयर्स का आखिरी के वो 5-6 मिनट के स्पेस में। Other than that, uh, brilliant performance by Chelsea, and I'm mighty disappointed in my team's performance. Yeah.
तो अब यार अगर चलो ये तो इस मैच की बात है, बट, अ, आप कह सकते हो कि chelsea अब शायद उस तरीके <laughs> शायद ही बोल रहा हूँ मैं, बिकॉज वी डोंट नो कि हम ब्रेंटफोर्ड के अगेंस्ट कैसा खेलेंगे, बिकॉज हमने बहुत सिली पॉइंट्स ऑलरेडी ड्रॉप कर दिए हैं इस सीजन, और नॉटिंघम फॉरेस्ट और बोर्नमथ और वो एस्टन विला वाले मैच पे मैं बार-बार आता हूँ घूम फिर के।
हम्म, हम्म।
वेस्ट हैम वाला मैच भी मैं एक्सेप्ट कर लूंगा एक बार कि हम हार गए, बट वो तीन मैच मुझे बहुत खटकते हैं। मैं ये देखता हूँ कि अगर इस इंटेंसिटी पे और विथ प्लेयर्स कमिंग इन जो फिट होके आते हैं, अगर रीस जेम्स को सही से मैनेज कर, करा जाता है and if he goes on to play 15-20 games without a scare, अब वो बहुत बड़ी एक्सपेक्टेशन है रीस जेम्स से, बिकॉज ये होता नहीं है यूजुअली।
नहीं,
हाँ, मालो गुस्तो भी है अभी, अच्छा है, हम इसीलिए हमारा मकसद ही यही था मालो गुस्तो को खरीदने का कि आप जब रीस जेम्स इंजर्ड हो जाता था आपका तो आप बिखर जाते थे, आप कभी लॉफ्टस चीक को, अ, राइट विंग बैक खिला रहे हो, कभी आप एस्पिलिक्वेटा को खिला रहे हो हुज लेग्स वर गॉन, अ, कभी आप कुछ और ट्राई कर रहे हो, शेप चेंज करना पड़ रहा है आपको, बट अब वो केस नहीं है आपके पास, you have a proper, proper replacement, even competition भी मैं बोल सकता हूँ कुछ हद तक, अ, रीस जेम्स के लिए। But Reece James when he is fully fit, match fit, match sharpness उसकी वापस आ जाएगी तो उसके जैसा कोई प्लेयर नहीं है, मतलब वो जितना डायनामिज्म वो लेके आता है। तो डू यू थिंक, मतलब chelsea को आज देख के and whatever you have seen of Chelsea in the last 3-4 games, अभी आप एनकुंकू को डाल दो इसमें दिसंबर जनवरी में जब भी उसका आना है, Romeo Lavia is a good backup for, uh, Caicedo, या उस मिडफील्ड में एक और थोड़ा सा वो एश्योरिटी ले आता है। chelsea कैन डू वेल अगर ये नेगोशिएट कर लिया, जो अक्टूबर है अभी, जो एक रन ऑफ फिक्सचर्स है, जैसे स्पर्स, सिटी, यूनाइटेड होगा, मेनली तो स्पर्स और सिटी है, बाकी तो I think we can go toe to toe with any team, any other team अभी जैसा खेल रहे हैं। I think Newcastle we can give them a good competition, Brighton are not the same Brighton of last season, Brentford we should win, United हमारे जैसे ही स्ट्रगल कर रही है। तो मेन जो दो गेम्स अभी बचे हैं ना, तीन गेम्स थे मेन, आर्सेनल, स्पर्स और सिटी।
हम्म।
आर्सेनल वाला ऑलमोस्ट जीत गए थे। तो डू यू थिंक कि Chelsea can finish in European places, not Champions League necessarily but 6 7th?
हम्म। For me, they're gonna like, uh, going down the season if uh, the plan is executed as it is, it has been made.
Hmm.
तो मेरे हिसाब से तो like you can go for top 4 also. It's a bit, it looks a bit far-fetched, but, uh, technically बहुत सारे players वापस आएंगे। Uh, आप जो सेंटर बैक है chelsea का डिफेंस बहुत ही अच्छा है, जो कि अंडर द रडार जा रहा है। अभी जो प्लेयर्स अवेलेबल हैं उन्हीं के साथ बहुत अच्छा डिफेंस है। उसके बाद, uh, uh, आपके 2 या 3 सेंटर बैक्स वापस, बदियाशील वापस आ रहा है।
Badiashile, ब-, बदियाशील आज, आ, आ, आज डिसासी तो खेला ही नहीं, आज हमारी टेक्निकली फर्स्ट चॉइस बैकलाइन नहीं थी।
हाँ। हम्म, तो डिसासी बदियाशील दोनों वापस आ रहे हैं। फिर, अ, उसके बाद जो मिडफील्ड है बहुत ही सॉर्टेड है। गैलेगर का जो नया रोल है, as you said, it's, it's brilliant. अ, अ, उसके बाद रोमियो लाविया वापस आ जाएगा, एनकुंकू वापस आ जाएगा। So if you, uh, manage all these games, uh, of course this was a bit disappointing as a Chelsea fans perspective, but अगर, uh, स्पर्स से जीतते हो, सिटी से ड्रॉ या सिटी से भले हार भी जाते हो, तो, uh, I don't think it's a lost cause, and I can still feel that you can nick in those Champions League places.
हम्म, देखते हैं यार।
It's not far fetched. It's not as far fetched as you feel because, uh, जैसे ही सीजन स्टार्ट हुआ, uh, you were like pretty angry with the way, uh, Poch fielded his team, but उस टाइम पे भी मैंने यही बोला था कि, uh,
वो यार चिलवेल पे, चिलवेल को लेफ्ट विंग पे खिलाने का सेंस नहीं समझ आ रहा था ना शुरू में।
he was just testing the, testing the waters at that time. Uh, five at the back भी खिला रहा था, सब कुछ ट्राई कर रहा था। अब उसकी टीम थोड़ी सेटल्ड इन लग रही है, 4-3-3 में आ गया है ट्रेडिशनल, जो कि मैंने हमेशा बोला that's the way forward. If you like, जब टीम ट्रांजिशन में होती है तब आप फाइव एट द बैक खिलाते हो, बट अगर आपको आगे बढ़ना है तो 4-3-3 for me, for me 4-3-3 is the way forward, and I think that now this Chelsea has settled in that formation. अब बस खाली प्लेयर्स ट्वीक करने हैं, जैसे जैसे वो आते जाएँगे वैसे वैसे चेंज होते रहेंगे। उसके अलावा I think this is a very settled in unit. Uh, सबसे बढ़िया चीज़ ये है कि mudryk इससे काफ़ी कॉन्फिडेंस लेगा। Uh, I think कि वो जो गोल है against a team that he was supposed to sign for, काफ़ी बैकलैश मिला था एंड आर्सेनल फैंस ही सबसे ज़्यादा ट्रोल करते थे, तो उन्हीं के अगेंस्ट गोल मार दिया जैसा भी था। Uh, कोई बोलता है कि नॉट इंटेंशनल नहीं था, कोई वो तो यही बोलेगा कि इंटेंशनल ही था, बट हाँ, तो इससे कॉन्फिडेंस आता है इन चीज़ों से। स्टर्लिंग बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, Cole Palmer, I am a huge, I have become a huge fan of Cole Palmer now. मेरी टीम के अगेंस्ट तो बहुत ही बढ़िया खेल लिया वो। एंड देन जैक्सन ने last week just before the international break बहुत ही अच्छा गोल मारा था, तो I think that he is gonna take confidence from that too. So yeah, encouraging signs for Chelsea.
हम्म। एक तूने मैच के बाद जब फोन किया मैं तेरे को, तो तूने एक बात बोली कि दो सौ ढाई सौ मिलियन खर्च कर दिया आर्सेनल ने भी, अ, मतलब ट्रांसफर विंडो में सीजन के बाद, लास्ट सीजन के बाद जब सेकंड फिनिश किए, और अभी इस season you don't look ready to compete. मतलब अभी ये वाले मैच में जैसे हम देख सकते हैं chelsea ने आउट प्ले कर दिया, और अभी आर्सेनल चैंपियंस लीग में भी हार गई एक मैच, और बहुत लंबा सीजन है because last, last season champions league नहीं थी, यूरोप था बट चैंपियंस लीग नहीं थी, ठीक है। इस सीजन चैंपियंस लीग है, एक्सपेक्टेशंस रहेगी चैंपियंस लीग में फैंस की आगे जाने की, फिर कप कॉम्पिटिशन्स अभी स्टार्ट हो जाएँगे, अ, मतलब अभी काराबाओ कप तो चल ही रहा है, उसके बाद एफए कप भी स्टार्ट हो जाएगा। तो यू वर लाइक कि ढाई सौ मिलियन खर्च करके भी आप कहीं पे भी नहीं हो, मतलब हाँ, you don't look like a better team.
We don't look like a better team.
तो क्या है फिर आर्सेनल से एक्सपेक्टेशंस इस सीजन?
The thing is that we are still joint top. Uh, खाली गोल डिफरेंस से अभी पीछे हैं। Uh, Spurs are yet to play their game. तो ऐसा बहुत ग्लूम एंड डूम नहीं है। Uh, but the thing is that if you look at, uh, playing 11, uh, Zinchenko की अगर बात करूँगा तो like he is a very important player for us in terms of controlling the games, but you have to see that, uh, statistically जब हम यूनाइटेड से ड्रॉ करा रहे थे तो उसके बाद टोमियासु को लेके आया and we went on to win the game. आज chelsea से पी-, पीछे थे, फिर वो टोमियासु को लेके आया and we went on to draw the game. City के अगेंस्ट लेवल पे था, टोमियासु आया, we went on to, uh, win the game. तो ये सारी चीजें ट्वीक करनी ही पड़ेगी। जिनचेंको एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है to in terms of controlling the game, but, uh, defensively he is not up there and all the teams जो बिगर टीम्स हैं वो ये चीज को एक्सप्लॉइट कर रही हैं। सो, uh, ये दो तीन चीजें देखनी है। But when we look at the bench की इसी आई थिंक आर्टेटा नो, uh, कि ये प्रॉब्लम है, that's why he bought Jurrien Timber. It was a bit unfortunate कि उसको एसीएल हो गया। और दूसरा, uh, हैवर्ट्स है, सीधा स्टार्ट कराया और वो उम्मीदों पे इतना खरा उतरा नहीं, तो एक ये भी थोड़ा सा, अ, स्टेप बैक हो गया है। तो टेक्निकली वो जो 240 मिलियन हम लोगों ने स्पेंड किए हैं ये सोच के कि अब हम एलिवेट करेंगे अपनी टीम को, तो वो हम <laughs> अदर जून में ही अटक गए हैं। फिर उसके बाद जब ये प्लान वर्क नहीं करते हैं दोनों, तो मैनेजर का बेसिक नेचुरल सीन ये होता है कि coming back to the thing जिसने आपको यहाँ तक पहुंचाया है वही सेम सेटल्ड इन 11 की है। मुझे अभी भी ये नहीं समझ में आ रहा कि अंडरमाइन किया था chelsea को या क्या किया था, बिकॉज मैं दो दिन से तेरे को यही बोल रहा हूँ कि, अ, chelsea का midfield looks pretty good on paper. तू बार-बार बोल रहा था कि प्लेयर टू प्लेयर कंपैरिजन करेंगे तो Arsenal looks miles ahead, but I, uh, used to say this again and again that Chelsea's midfield is pretty under the radar and pretty good in my, मतलब मेरी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से Caicedo, Enzo, Gallagher on paper इतनी डायनामिक और वो इतनी, अ, वैसी लगती नहीं है, बट जब वो खेल रहे हैं साथ में तो पता चल रहा है कि बहुत ही अच्छी टीम है। तो he should have started Partey. I don't know whether he is not fit because he had played for Ghana nine full 90 minutes अभी, तो वो अगर खेलता तो in terms of controlling the game थोड़ा सा बेटर हो सकते थे, बट उसने वही स्ट्रेटेजी लगाई कि जिनचेंको को इन्वर्ट करा देंगे और, अ, जॉर्जिनो और जिनचेंको थोड़ा संभाल लेंगे और राइस को आगे थोड़ा सा मूव कराएंगे। It backfired, it backfired gravely because जब हमने वो देखा कि स्टर्लिंग ने शुरू स्टार्टिंग में एक तो rain was coming down and Sterling was reaching every ball, जो भी बॉल वो बिना देखे भी स्प्रे कर रहे थे एंजो और, अ, कैसिडो, वो हर बॉल पकड़ रहा था। तो ये एक प्रॉब्लम हो गई है and it's still eight, what 8 games in the season, it's very long season, अभी और भी इंजरीज होंगी, अ, तो I don't think that the early signs are not encouraging at all right now.
हाँ, तो भाई ये है हमारा टेक आर्सेनल और chelsea पे। डिटेल्ड पॉडकास्ट बाद में करेंगे, एक बार थोड़ा सा और देखते हैं, दो तीन गेम्स रुक के, मतलब जब थोड़ा और हो जाएगा ना, दस चौदह पंद्रह गेम्स हो जाएंगे ना एक बार, तब आपको एक अच्छा फील आ जाता है।
Yeah. Yeah. तो मेरा ये टेक यही है कि अभी तो you look pretty disappointed at this moment of time, but जैसे जैसे कल सुबह होगी the realization will dawn upon you कि यार गेम तो बहुत अच्छा खेले थे। You have to take out positives from this. If be, being in your position, I would have been dejected too कि यार क्या है यार जीता जीता मैच <laughs> ड्रॉ करा दिया, but still there are pretty encouraging signs to look at.
मतलब What a beautiful morning it would have been अगर <laughs> अगर जीत जाते ना, टू वन ही जीत जाते, चाहे कुछ भी करके।
Yeah. मैं फोन नहीं उठाता, <laughs> मेरा फोन ऑफ हो जाता संडे का दिन है, मैं तो फोन
हाँ, तो फोन नहीं, तू तो फोन, तू तो फोन नहीं उठाता, इंडिया न्यूजीलैंड की भी, भी बात नहीं कर पाते हम, बट ठीक है गाइस, दैट्स इट। ये मेरे थॉट्स थे। Chelsea played brilliantly, self inflicted मिस्टेक्स की वजह से we lost the points. We are not as bad as the table suggests, we are still 10th, हो सकता है फिर वापस 11th 12th आ जाए depending on some other results. But now it's high time कि we need to win some games also. अब ब्रेंटफोर्ड वाला गेम आप ड्रॉ करा के अच्छा खेल के हार के नहीं बोल सकते कि नहीं, नहीं यार परफॉर्मेंसेस मैटर करती है। आर्सेनल के अगेंस्ट वो आप कह सकते हो। बाकी Pochettino is showing promising signs, Palmer looks a player so far, system work कर रहा है, गैलेगर का रिवाइवल हो गया है, या मतलब वो यही प्लेयर था लास्ट सीजन, तो खैर किसी को भी जज करना ठीक नहीं है।
Hmm.
Sterling looks back at his best, Mudryk is growing in confidence. तो let's take the positives and let's move forward.
Yeah, either we can both be dejected because of, uh, you dropping points and, uh, me being, uh, dejected because of the way we played in the game, or we can both take the positives that we did a comeback और, uh, तेरी टीम तो बहुत बढ़िया खेली है यार, तो
और ग्लास हाफ फुल वाली बात है ना भाई। <laughs> वही है ना, glass half full half empty.
हाँ।
तो आप किस क्या देखते हो आप, please do let us know in the comment section and what are your thoughts about the game, do let us know about, uh, those as well. And yeah man, uh, मिलते हैं आप लोगों से जल्दी, ध्यान रखिए अपना, and, uh, we will be talking about India versus New Zealand in the Cricket World Cup also. चलो, take care everyone, bye bye, up the Chels, keep the blue flag flying high.
नहीं।
<laughs>